Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल पे आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the pre formulation. So pre formulation study के ऊपर ये हमारा PART-6 वीडियो लेक्चर है और ये वीडियो लेक्चर में हम स्टडी करेंगे regarding the flow property, bulk density, tap density, compressibility and the angle of repose. कि जब आप कोई PREFORMULATION STUDY करते हैं उस वक्त ज़रूरी होता है ये, ये सब पैरामीटर्स को चेक करना कि जब आप किसी भी प्रोजेक्ट वर्क करते हैं, कोई आप PREFORMULATION STUDY करते हैं regard, regarding any research and development, तो जो भी आपका रॉ मटेरियल है, जो भी आपका मटेरियल है, जो भी आपके पास कोई पाउडर है, कोई ड्रग है, एक्सिपिएंट है कि जो आप यूज़ करने वाले हैं फॉर द फाइनल फॉर्मुलेशन, तो इसके लिए जो प्री स्टडी की, प्री मतलब कि उसका मतलब होता है बिफोर, तो before the final formulation we have to perform the various pre formulation study on our drug और on our raw material which we will use during the research work. कि जो भी हमारा रिसर्च वर्क होगा उसके दौरान हम अलग-अलग ये मटेरियल्स को यूज़ करेंगे, तो जो भी मटेरियल्स हम यूज़ करने वाले हैं उनके ऊपर PREFORMULATION STUDY करना बहुत ही ज़रूरी है। तो PART-1 से लेकर PART-5 तक हमने अलग-अलग ये प्रॉपर्टीज़ के बारे में सीखा कि जो हम परफॉर्म करते हैं इन्हें PREFORMULATION STUDY. तो physical एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ को हम चेक करते हैं, जिसमें से आज का जो हमारा टॉपिक है वो है flow property and the compressibility and also the angle of repose. तो सभी को हम समझते हैं डिटेल में, तो be updated with the pharma knowledge for that subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of PHARMAROCKS. PHARMAROCKS का study material, test series and video lecture अब आप PHARMAROCKS की मोबाइल एप्लीकेशन पर एक्सेस कर पाओगे। So if you are Android user, download the app from Google Play Store, and if you are Apple iPhone user, download the app from App Store. Get the link in a description box. So definition तो अब ऑलरेडी आपको प्रॉपर डिटेल में समझ में आई होगी, बिकॉज ये हमारा PART-6 लेक्चर है और सभी पार्ट में हमने डेफिनेशन तो आपको समझाई है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट का ऐसा फेज या फिर PREFORMULATION या फिर बिफोर द फाइनल फॉर्मुलेशन हम जो है वो अलग-अलग physical एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ को चेक करते हैं in order to develop safe, effective and stable dosage form. तो सभी पार्ट्स के अंदर हम डिटेल में अलग-अलग स्टडी करते आए हैं कि यह PART-1 के डिटेल, PART-2, फिर 3, 4 एंड 5।
तो एक से पाँच पार्ट में हमने बहुत सारी अलग अलग physical एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में स्टडी किया। ये जो PART-6 है स्पेशली ऑन ऑफ फ्लो प्रॉपर्टीज़। तो सबसे पहले तो व्हाट इज फ्लो प्रॉपर्टी। तो व्हाट इज फ्लो? फ्लो जो है वो सभी लिक्विड्स के अंदर प्रेजेंट होता है कि जब पाइप के अंदर कोई फ्लूइड एक जगह से दूसरी जगह पे जाता है तो उसको हम कहते हैं उसका फ्लो। तो that is a liquid flow. Second, gas के अंदर भी होता है कि गैस के particle one place to another place travel करते हैं ड्यू टू देयर फ्लो। और तीसरी इंपॉर्टेंट है वो है सॉलिड के अंदर। सॉलिड्स के अंदर भी हमें फ्लो देखने को मिलता है। तो सॉलिड के अंदर हम फ्लो कब देखते हैं कि जब हम किसी मटेरियल को किसी कंटेनर के अंदर फिल करें तो एक कंटेनर में से दूसरे कंटेनर में जब हमें सॉलिड मटेरियल को ट्रांसफ़र करना है तो उस वक्त भी उसका प्रॉपर फ्लो अच्छा होना चाहिए, तो इजीली आप जो है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसलिए एक वर्ड आता है the free flow. The free flow, ये वर्ड शायद आपने जो सॉल्ट की जो एडवर्टाइजमेंट आती है टीवी पे ऊपर उसमें आपने काफ़ी देखा होगा कि जो सॉल्ट अभी जो मिलता है कि जो आयोडाइज सॉल्ट होता है विथ आयोडीन, कि आयोडीन वाला जो सॉल्ट होता है वो खासकर क्रिस्टलाइन और फ्री फ्लो हमें मिलता है। इवन एडवर्टाइज में भी ये वर्ड वो इंक्लूड करते कि इजीली आप जो है वो आप फ्लो करवा के उसको आप जो भी खाना बना रहे हैं या फिर जो भी कोई डिश प्रिपेयर कर रहे हैं उसमें आप डालते हैं। तो इवन सॉल्ट भी हमें प्रॉपर अब फ्री फ्लो चाहिए कि जो इजीली आप उसको हैंडल कर सके। तो यहाँ पे तो बात है हमारे फार्मास्यूटिकल मटेरियल्स की कि जो हम यूज़ करते हैं अलग-अलग फॉर्मुलेशंस के लिए, कि लाइक समझो कि आपको टैबलेट बनानी है तो टैबलेट के पंचिंग के दौरान या फिर जो हम फॉर्मुलेशन करते हैं उस वक्त भी जो टैबलेट पंचिंग मशीन के ऊपर ये एक कि समझो कि ये पूरा नीचे पंचिंग का ये मशीन है और ऊपर आप इस तरह से एक हॉपर देखते हैं और यहाँ पे होता है उसका पंचिंग स्टेशन। ये जस्ट कीमेटिकली हम समझ रहे हैं कि ये है उसका पंचिंग स्टेशन कि यहाँ पे मटेरियल जो है वो पंच हो रहा है। यहाँ पे ये अलग-अलग ऐसे होता है और एक अपर पंच और नीचे लोअर पंच, और दोनों के बीच में ये टैबलेट है हमारी कॉम्प्रेस होके फिर यहाँ पे जो कलेक्टर होता है वहाँ पे सभी टैबलेट्स को हम कलेक्ट करते हैं। तो जो हमारा मटेरियल है कि समझो कि आपने ग्रेन्यूल्स बनाए हैं या फिर समझो कि आप डायरेक्ट कॉम्प्रेशन से टैबलेट बना रहे हैं, तो जो भी आपका ड्रग एंड एक्सिपिएंट का जो मिक्सचर है वो प्रॉपरली ये हॉपर में से जो है वो पास होता है। कि जो भी मटेरियल मैंने यहाँ पे फिल किया है वो मटेरियल प्रॉपरली ये हॉपर में से पास होगा और ये पास होकर यहाँ पे जो है वो पंचिंग स्टेशन के ऊपर वो मटेरियल गिरता है। अगर समझो कि ये मटेरियल का जो फ्लो है कि जो हॉपर में से फ्लो होके वो मटेरियल नीचे ये टैबलेट के पंचिंग स्टेशन के ऊपर गिरता है और प्रॉपर वहाँ पे फिर ये अपर पंच और ये लोअर पंच के बीच में क्या होता है, कॉम्प्रेस होता है। तो ये पूरी एक ऑटोमेटिक सिस्टम सेट की होती है कि प्रॉपर फ्लो से पाउडर नीचे फ्लो हो जाता है, तुरंत जो पाउडर फ्लो होके यहाँ पे गिरता है वो तुरंत कॉम्प्रेस हो जाता है। कॉम्प्रेस होने के बाद टैबलेट यहाँ से इजेक्ट पॉइंट पर से इजेक्ट हो जाती है, मतलब कि निकलती है, और नीचे जो भी आपने कलेक्टर रखा है उसमें टैबलेट जो है वो हो जाती है कलेक्ट। अगर समझो कि आपके जो मटेरियल है कि जो सॉलिड है वो प्रॉपर फ्री फ्लो है, इजीली फ्लो कर रहा है, तो without any type of blocking, without any type of blocking continuously ये पाउडर जो है वो प्रॉपर फ्लो होता जाएगा और अच्छे से आपकी टैबलेट्स बनती जाएगी। बट समझो कि कुछ समय के लिए पाउडर यहाँ पे नीचे नहीं गिर रहा, तो क्या होगा, ये तो असेंबली सेट है वो तो रोटेशन करती ही रहेगी, बट पाउडर ऐसा है कि प्रॉपर अच्छी फ्लो वाला नहीं है, तो कोई बार काफ़ी स्लो आएगा, कोई बार फास्ट आएगा, कोई बार रेगुलर पैटर्न में आएगा, तो पाउडर का जो फ्लो रेट होगा वो चेंज होता जाए। समझो कि आपने जो फ्लो रेट सेट किया है कि 500 mg पर मिनट, कि एक मिनट में 500 mg जितना पाउडर फ्लो होता है, या फिर उससे ज़्यादा आपने सेट किया है 3 ग्राम पर मिनट, ये प्रॉपर फ्लो से पाउडर नीचे फ्लो हो रहा है कि एक मिनट के अंदर एटलीस्ट 3 ग्राम जितना पाउडर फ्लो हो रहा है। तो ये पाउडर कैसा हम कहेंगे कि फ्री फ्लो प्लस प्रॉपर उसकी कंसिस्टेंसी। बट कोई बार 3 ग्राम आ रहा है, कोई बार फाइव, फाइव हंड्रेड एम जी आ रहा है, कुछ समय ऐसा है कि उस वक्त सिर्फ 1.5 ग्राम पर मिनट के तौर पे वो पाउडर फ्लो हो रहा है। तो इसके कारण क्या होगा कि जब आप टैबलेट वगैरह बनाओगे तो तीन कंडीशन यहाँ पे प्रोड्यूस होगी कि मैं आपको यहाँ पे बाजू में लिखकर उसको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये पहला, सबसे पहले ये हटा देते हैं, ओके। तो अब समझिए एक कंडीशन ऐसी है कि उस वक्त थ्री ग्राम पर मिनट के तौर पे पाउडर गिरता है, तो that was समझो कि आपने सेट की थी कंडीशन नॉर्मल। दूसरी कंडीशन ऐसी होती है कि पाउडर की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी नहीं है, तो ये पाउडर सिर्फ वन ग्राम पर मिनट के तौर पे ही फ्लो हो रहा है, तो जो पाउडर का फ्लो रेट, तो ये हम कहेंगे कि काफ़ी लो है। और तीसरी कंडीशन कि कई बार इरेगुलर फ्लो प्रॉपर्टी हो जाती है, तो उस वक्त समझो कि आपका पाउडर गिर रहा है कुछ समय के लिए फाइव ग्राम पर मिनट के रेट से कि ये हाई। तो नॉर्मल फ्लो रेट के कंपेयर में कोई बार आपका मटेरियल काफ़ी लो गिर रहा है, कोई बार काफ़ी हाई अमाउंट में। तो उसके कारण क्या होगा कि ये जो पंचिंग स्टेशन पे पाउडर जिस समय समझो कि लो गिरता है, तो उस वक्त जो टैबलेट्स बनेगी वो टैबलेट के अंदर वेट रिड्यूस होगा, because come powder गिरेगा तो कम पाउडर कॉम्प्रेस होगा, जिसके कारण क्या होगा, कुछ टैबलेट्स ऐसी बनेगी जिसका जो वेट है वो काफ़ी लो होगा। कि आपने सेट किया है टैबलेट का वेट 500 mg, तो कुछ समय ऐसा होगा कि पाउडर गिरा ही नहीं है, तो उस वक्त आपकी टैबलेट बनेगी शायद 200 mg की टैबलेट बनेगी या फिर 300 mg की टैबलेट बनेगी। तो ये कि समझो कि आप मिस्टेक करते हैं, proper flow property find out नहीं करते ड्यूरिंग द PREFORMULATION, तो आगे जा जाके आपको ये नुकसान जो है वो देखना पड़ता है कि आपकी जो टैबलेट्स बन रही है उसके अंदर ये प्रॉब्लम्स आ रहा है कि कुछ टैबलेट्स काफ़ी कम वेट की बन रही है। उससे रिवर्स होगा कि जब आप जो है रेट काफ़ी इंक्रीज हो रहा है फ्लो रेट, तो उस वक्त पाउडर ज़्यादा गिरेगा, जिसके कारण कुछ टैबलेट एक्सेसिव वेट वाली बनेगी, प्लस मटेरियल जो कॉम्प्रेस नहीं होगा वो होगा वेस्ट, मटेरियल वेस्ट भी होगा, प्लस जो टैबलेट बनेगी वो बनेगी हायर वेट वाली। तो ये प्रॉब्लम्स क्रिएट होते कि जब आपके पाउडर की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी नहीं होती। बट समझो कि नॉर्मल फ्लो प्रॉपर्टी है तो प्रॉपर फ्लो से ये मटेरियल नीचे गिरता जाएगा और जो भी टैबलेट बनेगी वो प्रॉपर वेट की बनेगी, ना ही उसमें कोई वेट वेरिएशन आएगा, ना ही उसकी क्वालिटी ख़राब होगी। तो फ्लो प्रॉपर्टी एक अफेक्ट करती है आपकी प्रोडक्ट की क्वालिटी पे, और फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी नहीं होती तो आगे जाके टैबलेट्स के अंदर ये डिफेक्ट प्रोड्यूस होती है, वो है वेट वेरिएशन।
कि जब जो कि हॉपर में से पाउडर अच्छे से नहीं गिरता तो ना प्रॉपर उसका पंचिंग होगा, ना ही आगे वो क्वालिटी टेस्ट पास करेगा। तो ये मैंने यहाँ पे जस्ट आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया फ्लो प्रॉपर्टी का इम्पोर्टेंस। तो it is very necessary to determine the flow property of a powder and good और excellent flow is required for manufacturing of a tablet dosage form. Good flow and compressibility helps in manufacturing of high quality tablets. तो ये तो बात की हमने टैबलेट्स की, पर समझो कि आप कैप्सूल को फिल कर रहे हैं ड्यूरिंग द कैप्सूल फिलिंग, कि कैप्सूल के ये एम्प्टी सेल्स होते हैं, तो इसमें जो मटेरियल प्रॉपर फिल करवाना ज़रूरी है और फिल करने के बाद उसके ऊपर जो दूसरे कैप्सूल का जो है कि ये उसकी बॉडी नीचे का पोर्शन और फिर इसके ऊपर हम उसकी कैप जो है वो प्रॉपर सील करवा देंगे आफ्टर द फिलिंग। बट जब फिलिंग करते होगे हम ये बॉडी के पोर्शन में, तो उस वक्त जो भी आपका मटेरियल है वो भी प्रॉपर फ्री फ्लो होना चाहिए कि जिससे एक्यूरेटली फ्लो रेट से यहाँ पे कैप्सूल के अंदर मटेरियल फिल हो। अगर समझो कि आपके पाउडर की फ्लो प्रॉपर्टी अच्छी नहीं है तो कुछ समय ऐसा होगा कि प्रॉपर पाउडर इसके अंदर फिल नहीं होगा, कुछ टाइम कैप्सूल्स काफ़ी एम्प्टी रहेगी, कुछ टाइम एक्सेसिव फिल हो जाएगी और कुछ टाइम प्रॉपर फिल होगी। तो ये सेम टैबलेट की तरह ही कैप्सूल में भी दिक्कतें आ सकती है। तो अच्छी फ्लो प्रॉपर्टी होना बहुत ही ज़रूरी है। सो, जब भी आप प्री फॉर्मुलेशंस करते हैं टैबलेट या फिर कैप्सूल्स बनाते वक्त, तो फ्लो प्रॉपर्टी जो है वो आपके लिए रहेगी प्रायोरिटी। इवन आप PHARMACEUTICS के अंदर जो भी परफॉर्म करते हैं तो ये जो है वो आपको ज़रूर से प्रॉपर आपका इसके ये टॉपिक के अंदर होनी चाहिए आपकी mastery. You must be master of this topic. ये टॉपिक के आप ज़रूर से मास्टर होने चाहिए कि किसी भी समय आपको ये फ्लो प्रॉपर्टी, COMPRESSIBILITY के बारे में कोई पूछे तो आपको ज़रूर से आना चाहिए। बिकॉज क्या आप समझो कि आगे जाके इंडस्ट्री वगैरह में भी जॉब करते हैं तो उस वक्त प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में आपको हर टाइम ये चीज़ को तो फेस करना ही पड़ेगा। तो ये पॉइंट का अच्छे से आपको नॉलेज होगा तो आगे जाके आपको कोई डिफ़िकल्टी फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो इसके अंदर हम यूजुअली मेज़र करते हैं बल्क डेंसिटी की, जिसको हम मेज़र करते हैं usually unit gram per centimetre cube और ग्राम पर एम एल।
तो बल्क डेंसिटी मेज़र करने के लिए हम मटेरियल को सीव में से पास करके फिर उसकी बल्क डेंसिटी चेक करते हैं कि जो हम मेजरिंग सिलेंडर या फिर ग्रेजुलेटेड सिलेंडर के अंदर उसको फिल कर देते हैं कि ये जो आपका मटेरियल है ये समझे कि टोटल है 100 एम एल का सिलेंडर है। तो आफ्टर द फिलिंग वो मटेरियल के अंदर समझो कि यहाँ तक जो है वो पाउडर फिल हो चुका है टिल हियर, और ये वॉल्यूम था समझो कि 30 एम एल और आपका जो पाउडर था वो था 10 ग्राम पाउडर। तो ये पाउडर की डेंसिटी कितनी होगी, तो density is equal to mass by volume. ये तो एक फिक्स ही है, mass by volume is the formula for density. Mass यहाँ पे है मेरा 10 ग्राम, वॉल्यूम मेरा फिल हुआ है 30 एम एल। तो जो आंसर आएगा कि 0.3333 करके आएगा, आप कैलकुलेटर से भी देख सकते हो। और यूनिट में लिखूंगा ग्राम पर एम एल या फिर ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये रहेगी मेरी बल्क डेंसिटी की। यहाँ पे जस्ट पाउडर को मैं लेता हूँ, this is container and fill 10 gram powder. There is no tapping, यहाँ पे आपको टैपिंग नहीं करना है, नो टैपिंग। और डायरेक्टली फिल करने के बाद मुझे ये जो वॉल्यूम मिलता है वो मैं मेज़र कर लूँगा। तो ये है मेरी bulk density. Second is significance हम देखेंगे। तो ये जो वॉल्यूम था मेरा बल्क वॉल्यूम और उस पर से जो डेंसिटी मैंने मेज़र की कि बल्क वॉल्यूम था 30 एम एल और मास मेरा था 10 ग्राम। तो density is equal to mass by volume के तौर पे मैंने फाइंड आउट कर लिया 10 by 30 is equal to 0.3333। तो वो हो गई मेरी bulk density. Bulk density is required during the selection of capsule size for a high dose of drug. तो उसके ये सिग्निफिकेंस होते हैं कि बल्क डेंसिटी खास ज़रूरी है कि आप समझो कि कैप्सूल साइज जो आपको सिलेक्ट करनी है हाई डोज ऑफ ड्रग के लिए, कि जो हम अलग-अलग कैप्सूल की साइज देखते हैं कि लार्जेस्ट साइज, स्मॉल साइज, उस वक्त ये काफ़ी ज़रूरी है, as well as during the tableting. In case of low dose drug, mixing with excipient is a problem if bulk density of the drug and excipient have a large difference. अगर समझो कि आपके ड्रग और एक्सिपिएंट के बीच में डेंसिटी का काफ़ी डिफरेंस है तो उस वक्त आप थोड़ी डिफिकल्टी फेस करते हैं मिक्सिंग के दौरान।
तो आपको प्रॉपर मिक्सिंग करना पड़ता है। तो इसीलिए ज़रूरी है कि आपके जितने भी सभी मटेरियल्स है वो सबका आप फाइंड आउट कर लो ये डी वैल्यू, बल्क डेंसिटी। तो बल्क डेंसिटी का जो फॉर्मूला हम कहें तो मास बाय वॉल्यूम। अब सेकंड है कि what are the source of variation of bulk density, that are method of crystallization, milling, formulation and method of correction. Source of variation कि बल्क डेंसिटी के अंदर वेरिएशंस कब आ सकते हैं कि जब आप क्रिस्टलाइजेशन करते हो तो उससे वॉल्यूम जो है वो आपका प्लस माइनस हो सकता है मटेरियल का। फिर आप समझो कि उसका मिलिंग करवाते हैं, मतलब कि साइज रिडक्शन, कोई फॉर्मुलेशन उसका बना लेते हैं या फिर अलग-अलग मेथड से उसका करेक्शन करते हैं। तो ये थी बल्क डेंसिटी के बारे में जानकारी बाय मिलिंग, स्लगिंग और बाय द फॉर्मुलेशन। कि आप मिलिंग करते हैं, स्लगिंग टेक्नोलॉजी से कोई टैबलेट बनाते हैं कि पहले लो कॉम्प्रेशन वाली एक टैबलेट बना के फिर उसको क्रश कर देते हैं और कोई आप फॉर्मुलेशन बनाते हैं। तो इस तरह से एपेरेंट बल्क डेंसिटी जो है वो चेंज हो सकती है। सेकंड है टैप डेंसिटी। टैप डेंसिटी के लिए भी जो पाउडर है उसको 40 मैस में से हम पास कर लेते हैं, बिकॉज यहाँ पे साइज का कोई इम्पोर्टेंस नहीं है, यहाँ पे इम्पोर्टेंस है उसकी डेंसिटी का। Weigh and taken and pour into a graduated cylinder. The cylinder is tap around 1000 time on mechanical taper apparatus की जो मैकेनिकली टैप डेंसिटी अपरेटस होते हैं उसके ऊपर आप 100 टाइम्स या फिर इनिशियली आप उसको 500 टैप भी दे सकते हैं और फिर 750 टैप। और कई बार कन्वेंशनली हम, अ, 500 टैप्स करके भी ले लेते हैं रिजल्ट, इतना कोई आपको डिफरेंस नहीं पड़ता। तो यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके आप Carr's index, bulk density, tap density वाला एक डिटेल वीडियो लेक्चर है कि जिसके अंदर हमने सभी पॉइंट्स को काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि एटलीस्ट 35 मिनट्स के दो सेपरेट लेक्चर है। मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि ये वाला आपको लेक्चर यहाँ पे कार्स इंडेक्स वाला यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एज वेल एज आप same lecture angle of repose का भी डिटेल में देख सकते हैं कि जो 60 अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न के साइड में है। और यही लेक्चर आपके लिए हम प्रॉपरली, अ, जो है वो सेटअप कर ही लेंगे। यहाँ पे जो आई बटन होगा उस पर ज़रूर से क्लिक करना। आई बटन पे क्लिक करके आपको वो लेक्चर की लिंक मिल जाएगी।
तो टैप डेंसिटी के लिए टैपिंग किया जाता है कि जो हमारा वो मेजरिंग सिलेंडर था कि ये मेरा मेजरिंग सिलेंडर, उसके अंदर मैं फिर से टेन ग्राम जितना पाउडर फिल कर देता हूँ और वो वॉल्यूम था थर्टी एम एल। तो ये था bulk, bulk volume without tapping. अब इसी को मैं समझो कि वन थाउजेंड टैप करवाता हूँ, तो उसके बाद समझो कि मुझे जो वॉल्यूम मिल रहा है वो है थोड़ा नीचे आया है और वो मिल रहा है मुझे ट्वेंटी फाइव एम एल। तो ये मिला मुझे टैप्ड वॉल्यूम। ये है मेरा सिलेंडर की जो ग्रेजुएटेड सिलेंडर हम कहते हैं। तो यहाँ पे अब डेंसिटी की टैप डेंसिटी को हम कहेंगे T D, tap density mass by volume. Mass मेरा है फिक्स टेन ग्राम था, वॉल्यूम था ट्वेंटी फाइव। तो अब जो मुझे फाइंड आउट करनी है वो जो मेरा आंसर आएगा कि मैं समझो कि टेन बाय फोर्टी करता हूँ, तो हम कैलकुलेटर से ही कर लेते हैं यहाँ पे टेन बाय ट्वेंटी फाइव, तो मुझे जो आंसर मिला है zero point four, zero point four. तो यहाँ पे मैं ज़ीरो पॉइंट फोर लिख लेता हूँ ग्राम पर एम एल। तो ये मेरी तैयार हो गई टैप डेंसिटी की टी डी की वैल्यू। तो टैप डेंसिटी इस तरह से मुझे फाइंड आउट मिल हो गई और ये मैं आगे जो है इसका रिकॉर्ड अच्छे से रखूँगा कि ये मुझे वैल्यूज़ काम आएगी to determine compressibility index. The volume reach a minimum call a tap volume and significance are that the knowing the dose and tap density of the formulation the capsule size can be determined. कि कैप्सूल की साइज हम डिटरमाइन कर सकते हैं by knowing the dose and tap density. कि समझो कि आपको किसी भी मटेरियल, अ, टैबलेट कैप्सूल का डोज पता है कि फाइव हंड्रेड एम जी उसका डोज और उसकी आपको टैप डेंसिटी पता है, तो उस पर से आप कौन सी कैप्सूल साइज यूज़ करोगे टू फील दैट ड्रग, वो आपको नक्की कर सके कि कितनी साइज का कितनी वॉल्यूम में फिल करूँगा, तो वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं।
नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है अब COMPRESSIBILITY। तो measurement of free flowing powder by compressibility also known as a Carr's index और परसेंटेज कार्स इंडेक्स, जिसका फॉर्मूला है tap density minus bulk density divided by tap density into 100। तो अब समझिए हमने टीडी की वैल्यू फाइंड आउट कर ली थी, वो थी 0.4 माइनस बीडी था हमारा 0.33 डिवाइडेड बाय 0.4 और इंटू 100 करता हूँ। तो 0.4 माइनस 0.33 हम करते हैं समझो कैलकुलेटर से, तो 0.4 माइनस 0.33, तो वो आंसर है 0.07 डिवाइडेड बाय मैं करता हूँ 0.4, तो मुझे जो आंसर मिल रहा है वो है 0.175 और इंटू 100 करने के बाद जो मुझे आंसर मिल रहा है वो है 17.5। तो डायरेक्टली यहाँ पे हम आंसर ही लिखते हैं कि COMPRESSIBILITY इंडेक्स जिसको हम सी आई कहते हैं वो मिल रहा है हमें 17.4, कि यहाँ पे कैलकुलेटर के अंदर सॉरी 17.5 जो है वो हमें आंसर मिल रहा है कि 7.5। तो अब देखिए बाजू में जो टेबल है वो यहाँ पे रिजल्ट का प्रॉपर इंटरप्रिटेशन देता है कि समझो कि कार्स इंडेक्स 5 से 15 के बीच में आता है तो type of flow is called है एक्सेलेंट। टाइप, अ, बीच में समझो कि है 12 टू 16 के बीच में है तो that is called a good type of flow. 18 to 21 it indicates fair to passable. तो हमारा वैल्यू देखिए ये आ रहा है 17.5। दैट मीन्स जो भी हमने पाउडर की स्टडी की थी उसका COMPRESSIBILITY इंडेक्स था between 18 to 21, so it is fair to passable. Passable है, फेयर टू पासेबल के समझो कि इसके अंदर ग्लाइडेंट या आप लुब्रिकेटिंग एजेंट ऐड करके उसको यूज़ कर सकते हैं आगे। तो जैसे आप ग्लाइडेंट और लुब्रिकेटिंग एजेंट यूज़ करोगे तो वो गुड या एक्सेलेंट की रेंज में इजीली चला जाएगा। तो it is simple, fast and popular method of predicting powder flow characteristics. COMPRESSIBILITY के बाद एंगल ऑफ REPOSE की जो हम फाइंड आउट करते हैं फनल टेक्निक से, आई बटन पे क्लिक करोगे तो डिटेल में एंगल ऑफ REPOSE वाला लेक्चर आपको मिल जाएगा। उसमें डिटेल में हमने ए टू जेड पॉइंट आपको समझाए है डिटेल में कि वो फिर से यहाँ पे हम रिपीट नहीं करेंगे। आई बटन पे क्लिक करिए एंड एंगल ऑफ REPOSE वाला लेक्चर डिटेल में आप स्टडी करिए जिसके अंदर ए टू जेड पॉइंट है कि लिस्ट ऑफ रिक्वायरमेंट से लेकर किस तरह से आप उसकी कैलकुलेशन कर सकते हैं।
तो a greater angle of repose indicate a poor flow, कि 40 है एंगल ऑफ repose तो वेरी पुअर फ्लो, कि समझो कि कोई हॉपर में से ये मटेरियल पास होके नीचे अपनी ये पाइल बना रहा है, तो ये हॉरिजॉन्टल पाइल और ये सरफेस के बीच में ये जो थीटा तैयार होता है उसको हम कहते हैं angle of repose. Angle of repose. ये एंगल जितना छोटा उतना फ्लो अच्छा रहता है, और ये एंगल जितना ग्रेट होता है, ग्रेटर होता है, उतना फ्लो काफ़ी हमें इंडिकेट करता है कि वो आपका फ्लो काफ़ी पुअर था। तो लेस देन 25 एक्सेलेंट फ्लो, 25 से 30 के बीच में है तो गुड, 30 से 40 के बीच में है तो पासेबल। तो उसके लिए जो फॉर्मूले है tan theta is equal to H by R, tan theta is equal to H by R, where theta is equal to angle of repose, H जो हाइट है पाइल की और आर रेडियस है। तो ये जो पाइल तैयार होती है उसमें ये थीटा मतलब कि एंगल ऑफ repose, ये जो हाइट बनती है वो एच एंड ये जो डायमीटर है उसका half radius is equal to D by two, वो आपकी रेडियस, और उसको आप ये फार्मूला में लिखोगे कि tan theta is equal to H by R, so theta is equal to tan inverse H by R. यहाँ पे इनवर्स लेंगे हम, माइनस वन कर देंगे, tan inverse H by R. तो इसके डिटेल कैलकुलेशन के लिए आई बटन पे क्लिक करिए और एंगल ऑफ repose का लेक्चर तुरंत आपको मिल जाएगा। सो कंटिन्यू रखेंगे हम नेक्स्ट PART-6 के अंदर, सॉरी PART-7 रहेगा नेक्स्ट हमारा, PART-6 तो यही था। नेक्स्ट टॉपिक को हम स्टडी करेंगे PART-7 के अंदर। टिल then करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करिए and use the study material on our app PHARMAROCKS. Get the access of this test series, study material and video lecture on the app. Check the links in a description box. So good luck and all the best.